हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। तो गाइज आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं ICC cricket world cup league two ODI का यहाँ पे ये क्वालिफायर का मुकाबला जो 2027 में होने वाला वर्ल्ड कप है उसके लिए यहाँ से दो टीमों का चयन होने वाला है। तो ये मुकाबला आज खेला जाएगा नमीबिया वर्सेस यूएसए के बीच में है। तो कौन सी टीम ज़्यादा मजबूत रहने वाली है, कौन सी टीम क्वालिफाई करने के अच्छे खासे चांसेस रखते हैं, आपको कौन से ग्यारह खिलाड़ी अपनी टीम में सेलेक्ट करके चलना है। और आज देखो कोई अच्छा मैच नहीं है तो ऐसे में ये मुकाबला आप लोगों के लिए इन्वेस्टमेंट पर्पज़ से बहुत अच्छा हो सकता है। तो वीडियो में आप लोगों को प्रॉपर इन्फॉर्मेशन, प्रॉपर नॉलेज मिलने वाली है। तो बस वीडियो पे अगर आप लोगों ने क्लिक किया तो फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ से पॉइंट्स टेबल दिखाता चलूँ तो नमीबिया की टीम देखिएगा आठ मैच खेली है, चार मैच को विन किया और चार मैच को ही लॉस किया। वहीं यूएसए की टीम चार मैच खेल के दो मैच को विन किया, दो मैच को लॉस किया। मैं अगर अपनी पर्सनल ओपिनियन बताऊँ ना तो सबसे मजबूत टीम स्कॉटलैंड और यहाँ से नीदरलैंड की टीम रहने वाली है और I think इन्हीं दोनों टीमों में से कोई टीम क्वालिफाई करने वाली है। बाकी अभी देखो क्रिकेट है, होने को कुछ भी हो सकता है। तो आइए यहाँ से हम लोग बातें करते हैं, मैच स्टैट्स देखते हैं। रिसेंट फॉर्म देखिएगा दोनों टीमों का ज़्यादा कोई बेहतर देखने को मिल भी नहीं रहा है। अब ये मुकाबला खेला कहाँ पे जाएगा तो वंदरिस क्रिकेट ग्राउंड विंडकॉक नामीबिया का ग्राउंड रहने वाला है। अब देखो यहाँ से एक एडवांटेज तो नामीबिया के फेवर में आप लोगों को देखने को मिलने वाला है होम ग्राउंड का, ठीक है, क्योंकि यूएसए को यहाँ पे खेलने का काफ़ी कम तजुर्बा होगा। और ओवरऑल भी थोड़ी सी बात की जाए ना तो मुझको लगता है कि सेवेंटी परसेंट जो चांसेज है नामीबिया की ही टीम के हैं, बाकी थर्टी परसेंट आप लोग यूएसए की टीम के चांसेस मान के चल सकते हो। भाई यूएसए की टीम को हल्के में नहीं लेना है, पिछले कुछ वक्त में जिस प्रकार इन लोगों ने क्रिकेट खेला है भाई पाकिस्तान टीम को हराना बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है, तो इन लोगों ने हराया है तो इस वजह से यूएसए टीम को भी हल्के में नहीं ले सकते हैं, लेकिन फिर भी नामीबिया की टीम I think ज़्यादा फेवरेट रहने वाली है। अगर दोस्तों पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो देखो बैटिंग विकेट रहने वाली है, खास तौर पे जो तेज गति के बॉलर्स होते हैं वो आप लोगों को इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अब देखो बारिश बूंदाबांदी के भी आसार दिखाई जा रहे हैं, उम्मीद है कि बारिश ना हो, लेकिन देखना पड़ेगा क्या होता है। एवरेज स्कोर की बात की जाए तो दो सौ पचास रन यहाँ पे बताया जा रहा है पिछले पाँच मैचों के बेस पे, पाँच ओडीआई मैचों के बेस पे बता रहा हूँ। छिहत्तर विकेटें गिरी हैं, जहाँ पे चौवालीस विकेट तेज गति के बॉलर्स, बत्तीस विकेट स्पिन बॉलर्स ने निकाले हैं। देखो क्वालिटी स्पिनर्स जो हैं दोनों टीमों में है, कुछ क्वालिटी स्पिनर्स मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, वो आप लोगों को विकेटें निकाल सकते हैं, ठीक है। लेकिन ओवरऑल की अगर बात की जाए तो जो तेज गति के बॉलर्स हैं आप लोगों को डोमिनेशन जनरली उन्हीं का देखने को मिलने वाला है। अब हेड टू हेड में देखिएगा सात मैचेस पिछले पाँच सालों में हुए हैं, जहां पे नामीबिया की टीम ने चार, यूएसए की टीम ने भी भाई टक्कर दिया है, तीन मैच को विन किया है। तो ऐसा नहीं है कि नामीबिया की टीम एक तरफा मैच को विन करती है, लेकिन हाँ होम एडवांटेज नामीबिया की टीम को अच्छा रहने वाला है। प्लस यूएसए से पहले क्रिकेट नामीबिया ने खेलना स्टार्ट किया था अच्छा, एक चीज़ मैं आप लोगों को इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता चलूँ, यूएसए की टीम ने बहुत पहले क्रिकेट स्टार्ट किया था खेलना, लेकिन फिर बीच में ये लोग क्रिकेट से हट गए थे। ओलंपिक्स वगैरह में ज़्यादा इन लोगों ने फोकस किया था, लेकिन अगर बीसवीं सदी की इक्कीसवीं सदी की बात की जाए तो इन लोगों ने अभी हालिया फिलहाल फिर से क्रिकेट को स्टार्ट किया है। तो इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि नमीबिया की टीम थोड़ा सा ज़्यादा एक्सपीरियंस के मामले में यूएसए के कंपेयर में आगे रहने वाली है, ठीक है। अब देखो कुछ टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी जो कि आप लोगों को अगर स्मॉल लीग की टीम में बना रहे हो तो ये कुछ खिलाड़ी हैं जिनको कि आप लोगों को 100% टीम में ट्राई करना है, जिसमें से नमीबिया की तरफ से टी लुंगमिनी का नाम है, बी स्कॉट्स का नाम है, बी शिकांगो हो गए, और सामने से यूएसए की तरफ से मोनांक पटेल हैं, एस वन स्वेलिंग होगा और एम कुमार हो गए, ठीक है। ये छह खिलाड़ी आप लोगों को लेना है। बाकी अब इनका बैटिंग क्रम क्या कुछ रहता है, अगर आप चाहो तो जनरली ये सब देखना चाहो देख सकते हो। बाकी चलिए बात करते हैं, सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन से स्टार्ट करते हैं हम लोग। बेसिक चीज़ें वीडियो में, उम्मीद है आप लोग अच्छे से देखे होंगे। बाकी देखो telegram चैनल पर रहना, क्योंकि टॉस के बाद की जो भी अपडेट आएगी और फाइनल टीम होगी वो आप लोगों को यहीं पर पता चल पाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चेक कर लेना। लिंक वर्क ना करे तो सिंपली से Cric2580 अगर आप चाहो तो लिख करके सर्च करके भी यहाँ पे आ सकते हो। देखो विकेट कीपर सेक्शन से बात करते हैं, तीन विकल्प आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेंगे। अब देखो जेड ग्रीन की बैटिंग क्रम काफ़ी नीचे है, लेकिन फिर भी देखो फर्स्ट इनिंग के बैट में अगर आप चाहो तो ले सकते हो, क्योंकि भाई ओडीआई का मैच है ना कि टी ट्वेंटी का मैच है, तो सात नंबर पे भी बैटिंग आने के चांसेस हैं। फिलहाल इनको इग्नोर करके चलते हैं, बात करते हैं एम पटेल और एस पटेल में। तो एम पटेल ने खेला है चार मैच, सड़सठ एवरेज पॉइंट देते हैं, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहने वाले हैं। अब देखो मैं लाइव मैच वगैरह इन सब टीमों का देख नहीं पाता हूं, तो आप बताना विकेट कीपरिंग कौन कर रहा है कमेंट करके, जो लोग लाइव मैच देख रहे होंगे। अच्छा देखो पहले मैच में इन्होंने शतक भी लगाया, आप लोगों को बताता चलूँ एक सौ इक्कीस रनों की ज़बरदस्त इन्होंने पारी खेली है। वहीं एस पटेल की बात की जाए तो इनका भी फॉर्म अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। तो अगर आप चाहो तो देखो इकट्ठे भी दोनों को अपनी टीम में, स्मॉल लीग की टीम में चाहो तो ट्राई करना चाहो कर सकते हो, और या फिर दोनों में से किसी एक को ले सकते हो। फिलहाल देखो दोनों को ही लेके चल रहा हूं मैं। बाकी जे कोट जे का ये जो विकल्प है ये आप लोगों के लिए ग्रैंड लीग में परफेक्ट हो सकते हैं, because देखो ओपन करेंगे प्लस इनका होम एडवांटेज रहने वाला है, तो कहीं ना कहीं आप लोगों को गेम चेंजर खिलाड़ी साबित हो सकते हैं। बैटिंग सेक्शन से माइकल वन लिंगन को ले लीजिए, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं क्योंकि आप लोगों को बॉलिंग भी करके देने वाले हैं, ठीक है। देखो ज़रूरी नहीं है कि आप लोगों को ओवर कंप्लीट करें, लेकिन हाँ कुछ ओवर की बॉलिंग करके दे सकते हैं, इनके पास एडवांटेज है because ये बॉलिंग करते हैं। हम लोग यार दुनिया भर की लीगें कवर करते हैं तो उसमें एक्सपीरियंस रहता है। माइकल वन लिंगन बॉलिंग करते हैं, ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। फिलहाल एज अ बैटर ही इंपॉर्टेंट है। बाकी एम कुमार की बात की जाए तो चार मैच में एवरेज सत्तर पॉइंट है। यहाँ पे देखो बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग से दो विकेट, फिर यहाँ पे देखोगे बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग से एक विकेट, तो डबल काम कर रहे हैं, तो इनको भी छोड़ना यहाँ पे दिक्कत कर जाएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। बाकी देखो जॉनथन स्मिथ की बात करते हैं तो बॉलिंग ये भी करते हैं, आप लोगों को बताता चलूँ ये भी खिलाड़ी बॉलिंग करते हैं। अब यहाँ पे कितनी ओवर करेंगे नहीं करेंगे इस चीज़ की श्योरिटी नहीं है, लेकिन बॉलिंग करते हैं तो I think ये इंपॉर्टेंट है। प्लस बैट्समैन ये बहुत तगड़े हैं, बहुत खतरनाक हिटिंग ये लगाते हैं, मैंने इनको लाइव मैच में खेलते हुए देखा है जिम्बाब्वे के अगेंस्ट, ठीक है, ये अच्छे खिलाड़ी हैं। बाकी ये सब ग्रैंड लीग में आप लोग ट्राई कर लेना। ओडीआई का मैच है तो कोई भी ऐसा खिलाड़ी जिनको चार पाँच परसेंट लोग भी अगर अपने टीम में ट्राई कर रहे हैं ना, तो आप अपने टीम में जीएल में ज़रूर जगह देना, क्योंकि बैटिंग आने वाली है, फिफ्टी ओवर का क्रिकेट है और वो खिलाड़ी कभी भी आप लोगों को अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकता है। कुरुंगर और जह-, जहांगीर उनमें से एक नाम है जहाँ पे, अ, जहांगीर चार नंबर पे, कुंगर पाँच नंबर पे इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, जीएल में ज़रूर ट्राई कर लेना। ऑलराउंडर से जी मरवे इरास्मस इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, ग्राड मरवे इरास्मस को ले लीजिएगा, आठ से दस ओवर कंप्लीट बॉलिंग भी करेंगे, बैटिंग भी करके देने वाले हैं। कंटिन्यूसली इन्होंने विकेट निकाला हुआ है, बैटिंग से परफॉर्मेंस किए हुए हैं, तो इंपॉर्टेंट है, इनको ड्रॉप करने का कोई ऐसा सीन भी मत सोचना। एस वन स्यूलिंग भी इंपॉर्टेंट है, इनको भी आप लोग ज़रूर अपनी टीम में ट्राई करना, बैटिंग बॉलिंग दोनों काम करके देने वाले हैं, मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं। जैन फ्रेंडली को भी टीम में ले लेना। ये जो जितने ऑलराउंडर हैं जो कि मैं बता रहा हूँ सारे बैटिंग बॉलिंग करने वाले हैं। जैसे फ्रेंडली का पिछला तीन मैच अच्छा नहीं गया है, लेकिन उससे पहले इन्होंने कंटिन्यूसली परफॉर्मेंस किया, यहाँ पे बॉलिंग से तीन विकेट, तो भाई बैटिंग बॉलिंग डबल एडवांटेज है, तो ड्रॉप करना तो काफ़ी रिस्की है। अच्छा ड्रॉप मैं वर्ड का यूज़ ही क्यों कर रहा हूँ भाई, ये सब ऑलराउंडर्स ड्रॉप करने वाले ऑलराउंडर्स हैं ही नहीं, इनको हंड्रेड परसेंट टीम में लेके चलिए। बाकी हरमीत सिंह इनको भी ले ही लीजिएगा, क्योंकि अभी आप लोगों को बताता चलूँ बांग्लादेश के अगेंस्ट सीरीज़ खेला जा रहा था आ, इन लोगों का, फिर वर्ल्ड कप में भी इनका परफॉर्मेंस अच्छा था। उसके बाद यूएसए टी ट्वेंटी जब खेला गया था तो वहाँ पे भी देखो बॉलिंग तो ये करेंगे, प्लस बैटिंग से भी बहुत ज़बरदस्त हिट लगाते हैं। और देखो स्पिनर के लिए भी इस ग्राउंड पे ज़्यादा नहीं तो थर्टी परसेंट ही एडवांटेज है, और ऐसे स्पिनर हैं जो कि आप लोगों को विकेट निकाल के दे सकते हैं, प्लस बैटिंग भी ज़बरदस्त करेंगे तो इंपॉर्टेंट है। बाकी लोफी एल्टन की बात करते हैं, अगर खेलेंगे तो मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं, फिलहाल पिछला मैच नहीं खेले थे तो ड्रॉप करके चल रहा हूँ, खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट टीम में ले लिया जाएगा। बॉलिंग सेक्शन से देखो थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट होने वाला है। अब देखो बी स्कोर्स को मैं कहूँगा आप अपनी टीम में ज़रूर लेके चलिए, इंपॉर्टेंट है। पिछले दो मैच में कुछ खासा नहीं किया, लेकिन आप लोगों को कंप्लीट I think दस ओवर की बॉलिंग करने चाहिए, तो इंपॉर्टेंट इनको लीजिएगा। उससे पहले कंटिन्यूसली इन्होंने विकेटें भी मारी हुई है। बाकी नॉस्टिन खिंजी की बात करते हैं, और यूएसए टी ट्वेंटी खेल रहे थे, बड़े बड़े खिलाड़ियों के साथ खेलने के एक्सपीरियंस है, पोलार्ड पूरन सब वहाँ पे खेल रहे थे, ये अच्छे खिलाड़ी हो सकते हैं, इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। हाँ इनके बारे में बताता चलूँ, सेकंड बॉल में चाहो तो ले सकते हो क्योंकि ये आप लोगों को स्पिन बॉलिंग करेंगे। बी शिकांगो अगर नमीबिया की टीम फर्स्ट इनिंग में बॉल करे तो डेथ में बॉलिंग करेंगे, एडवांटेज दे सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। बाकी देखो अगर जो लोग रिस्क लेने के शौकीन है तो इन दोनों में से किसी एक विकेट कीपर को ड्रॉप करके चाहो तो एक एक्स्ट्रा अपने टीम में बॉलर यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हो।
बाकी देखो फिलहाल कुछ इस प्रकार की टीम बन के रेडी हो रही है, जहां पे मरवई रासमस कैप्टन रहेंगे। वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो देखो फ्रैंडलिक का विकल्प है, स्वेलिंग का विकल्प है, ये दो बेहतरीन खिलाड़ी हैं, आप इनके साथ जा सकते हो। हरमीत सिंह के साथ जा सकते हो। स्कॉट्स अगर फर्स्ट इनिंग में बॉल करें तो आप इनके साथ भी जा सकते हो। फिलहाल मैं शिवलिंग के साथ अपना वीसी जा रहा हूँ, या फिर हरमीत सिंह अगर सेकंड बॉल में करें ना, देखो यूएसए अगर फर्स्ट इनिंग में बॉल करे तो शिवलिंग बेस्ट है, अगर यूएसए सेकंड इनिंग में बॉल करे तो फिर शिवलिंग यहाँ पे एच सिंह ज़्यादा बेहतरीन विकल्प हो सकते हैं। बाकी telegram पे जो भी अपडेट आएगा आप लोगों को बताया जाएगा। उम्मीद है वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, जो लोग चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना। बाकी हम लोग देखो कंटिन्यूसली सीपीएल के भी मैचेस कवर कर रहे हैं, तो अगर आप लोगों को सीपीएल में इंटरेस्ट है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, और जितने भी साल भर मैचेस चलते हैं सब आप लोगों को प्रॉपर कवर होता है, वीडियो आप लोगों को मतलब यूट्यूब चैनल पे मिलता है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कमेंट अच्छा सा करना। बाकी मिलते हैं और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।